बच्चों, कक्षा 11 भारत भौतिक पर्यावरण, इस बुक के चैप्टर नंबर सात बच्चों, जिसका नाम है प्राकृतिक संकट तथा आपदाएँ। इस नए चैप्टर को आज हम स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों, और इसके प्रारंभिक परिचय के रूप में हम पहले भाग को देखेंगे। बच्चों, प्राकृतिक संकट और आपदाएँ यह किस प्रकार की चीजें हैं और ये कब आती हैं, हम नाम से पह-, पहचानते हैं कि आपदाएँ क्या होती है और प्राकृतिक संकट किस प्रकार से होते हैं। प्रकृति के द्वारा विभिन्न प्रकार की जन धन की हानि, अचानक से होने वाले इस प्रकार के संकट, आपदाएँ आना, और यह बहुत बड़ी त्रासदी के रूप में देखा जाता है। लेकिन बच्चों, इसमें प्रकृति का तो योगदान है ही, लेकिन मानव का खुद का भी योगदान है, जो कि प्राकृतिक जो सिस्टम बना हुआ है उसमें समस्या पैदा कर देता है। तो इसका हम एक विस्तृत यहाँ पर एक अध्ययन करेंगे कि किस प्रकार से होती है और यहाँ पर इनकी क्या-क्या संभावनाएँ देखी जाती है। तो प्राकृतिक संकट तथा आपदाएँ, अब बच्चों हम जानते हैं कि जो पर्यावरण है वो प्रकृति का उपहार है। ये प्रकृति ने प्राकृतिक रूप से, नेचर ने हमें पर्यावरण इस प्रकार का दिया है कि हम यहाँ पर सुख समृद्धि से आसानी से रह सकते हैं। स्वच्छ पर्यावरण जैव प्रजातियों के संवर्धन में मददगार होता है। पर्यावरण में किसी भी अव्यवस्था एवं व्यतिक्रम का मनुष्य सहित सभी जीवधारियों पर प्रतिकूल प्रभाव देखने को मिलता है। यदि पर्यावरण में किसी भी प्रकार की कोई समस्या पैदा हो जाती है तो न केवल मनुष्य पर बल्कि दूसरे प्रकार के जैव अजैव तंत्रों पर भी समस्या पैदा हो जाती है। तो यहाँ पर हमने देखा कि पर्यावरण का एक प्रकार से संतुलन बना करके रखना आवश्यक है और प्रकृति में इस प्रकार का संतुलन लगातार रूप से बना हुआ रहता है। प्राकृतिक प्रकोप पारिस्थितिक तंत्र को संतुलित करने के लिए पृथ्वी की नैसर्गिक प्रणाली के उत्पाद है। ठीक है, अब यहाँ पर जो बच्चों यदि प्राकृतिक प्रकोप जो है वो पारिस्थितिक तंत्र को संतुलन करने के लिए प्रकृति की नैसर्गिक प्रणाली के उत्पाद होते हैं। संतुलन, प्रकृति क्या है, अपने आप में संतुलन करता है। लगातार रूप से जब कार्य करते हैं तो उस, उसके पश्चात एक संतुलन की अवस्था होती है। जो प्राकृतिक जो प्रकोप है, जो कि समस्याएँ आती है, वो नेचुरल होती है, जो कि संतुलन के लिए आवश्यक हो जाती है। लेकिन यह जो प्रकोप जो होते हैं वो मनुष्य किस रूप में लेते हैं, यह भी देखने वाली बात है। यह प्राकृतिक प्रक्रियाओं के भाग है। ठीक है, हमारा ध्यान इनकी ओर तभी आकृष्ट होता है जब ये इनकी आवृत्ति और तीव्रता में वृद्धि से तबाही होने लगती है। यदि मानव की अपार जनधन की यदि हानि हो जाए तब हमारा ध्यान इनकी ओर जाता है, लेकिन यह प्रकृति का एक हिस्से के रूप में व्याप्त है। ठीक है बच्चों, भूकंप, सुनामी, बाढ़, चक्रवात, सूखा, भूस्खलन आदि ऐसे ही प्राकृतिक प्रकोप माने जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमें देखना है कि जब इनकी शुरुआत हो रही है तभी हमें इसके बारे में प्रयास करते रहना चाहिए।
और तब का इंतजार नहीं करना चाहिए जब ये व्यापक जन धन हानि पहुंचाए। तो हमें लगातार मानव चूंकि इस पृथ्वी का सबसे समझदार प्राणी है, ठीक है, उसके दायित्व बनता है, उसकी जिम्मेदारी बनती है बच्चों कि वो इस पर कार्य करे और प्राकृतिक रूप से ये जो संतुलन की अवस्था है इसमें अपनी मदद योगदान दे, लेकिन असंतुलन की अवस्था को ना धारण करते हुए। परिवर्तन प्रकृति का नियम है, यह एक लगातार चलने वाली प्रक्रिया है जो विभिन्न तत्वों में, चाहे वह बड़ा हो या छोटा, पदार्थ हो या अपदार्थ, अनवरत चलती रहती है, लगातार रूप से चलता रहता है। परिवर्तन आवश्यक भी है। पृथ्वी की उत्पत्ति से लेकर के बच्चों वर्तमान समय तक लगातार रूप से परिवर्तन देखे गए हैं। न केवल पृथ्वी के स्तर में देखे गए हैं बल्कि पृथ्वी के बाहरी वायुमंडल में परिवर्तन देखे गए हैं, पृथ्वी की जलवायु में परिवर्तन देखे गए हैं, पृथ्वी के उच्चावच में परिवर्तन देखे गए हैं, महाद्वीप और महासागरों की स्थिति में परिवर्तन देखे गए हैं। तो परिवर्तन तो होते हैं, होते आए हैं और भविष्य में होते भी रहेंगे, यह तय है, ठीक है। तथा हमारे प्राकृतिक तथा सामाजिक सांस्कृतिक पर्यावरण को प्रभावित यह करते हैं जो परिवर्तन होते हैं। यह प्रक्रिया हर जगह व्याप्त है, परंतु इसके परिमाण, सघनता और पैमाने में अंतर होता है। हर जगह इस प्रकार का परिवर्तन देखने को मिलता है, लेकिन कहां पर कितना और कैसा हो रहा है ये देखने वाली बात है बच्चों। यह बदलाव धीमी गति से भी आ सकते हैं, जैसे स्थलाकृतियों में बदलाव, जीवों में बदलाव, ये धीमी गति से बदलाव होते हैं और तेज गति से अचानक भी आ सकते हैं, जैसे कि भूकंप है, ज्वालामुखी है, ठीक है, ज्वालामुखी विस्फोट, सुनामी, भूकंप, तूफान इत्यादि जो है, यह बदलाव तेज गति से भी आ सकते हैं। तो धीमी गति से और तेज गति से दोनों प्रकार से ये बदलाव आ सकते हैं। इसी प्रकार इनका प्रभाव छोटे क्षेत्र तक सीमित हो सकता है, जैसे कि कोई आंधी हो, करकापात अर्थात यहाँ पर किसी प्रकार की बर्फबारी हो, टोर्नेडो हो, इतना व्यापक हो सकता है जैसे भूमंडलीय उष्मीकरण और ओजोन परत का ह्रास। छोटे लेवल पर भी हो सकता है, छोटे स्तर पर भी हो सकता है और बड़े पूरे भूमंडल को प्रभावित करे, पूरी पृथ्वी को प्रभावित करे, इतना भी इसका प्रभाव हो सकता है। तो दोनों प्रकार की चीजें यहाँ पर हो सकती है। इसके अतिरिक्त परिवर्तन का विभिन्न लोगों के लिए भिन्न भिन्न अर्थ होता है। यह इनको समझने का प्रयास करने वाले व्यक्ति के दृष्टिकोण पर निर्भर करता है कि वो किस प्रकार का परिवर्तन महसूस करेगा। किसी जलवायुवेत्ता के लिए जलवायु का परिवर्तन इंपॉर्टेंट है, किसी भूगर्भ शास्त्री के लिए भूगर्भ के अंदर होने वाले परिवर्तन इंपॉर्टेंट है, किसी समुद्रवेत्ता के लिए समुद्र में होने वाले परिवर्तन इंपॉर्टेंट है। तो अलग-अलग व्यक्तियों के लिए अलग-अलग परिवर्तन यहाँ पर देखे जाते हैं। नगरीकरण की अवस्था, औद्योगिकरण की अवस्था, जलवायु में परिवर्तन, ठीक है, इस प्रकार के संसाधनों में परिवर्तन आदि जो परिवर्तन देखने को मिलते हैं, यह अलग-अलग व्यक्तियों पर डिपेंड करता है कि वो इसको किस नजरिए से या किस दृष्टिकोण से देख रहा है। क्या वो सकारात्मक रूप से देख रहा है या इसको नकारात्मक रूप से देख रहा है। इसके अलावा यदि वो नकारात्मक रूप से देख भी रहा है तो उसमें कौन-कौन से प्रयास करने का वो प्रयास करेगा।
प्रकृति के दृष्टिकोण से परिवर्तन मूल्य तटस्थ होता है। प्रकृति का अंदर ये जो परिवर्तन पाए गए हैं, ये पाए जाते हैं बच्चों, तो ये है ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते, क्योंकि प्रकृति ने तो पृथ्वी की उत्पत्ति से ही वर्तमान समय तक परिवर्तन ही देखे हैं और भविष्य में भी परिवर्तन होते हैं। भूकंप का होना, ज्वालामुखी या फिर इस प्रकार की विनाशकारी जो आपदाएं हैं वो एक सामान्य घटना है, ठीक है, प्रकृति के लिए। यह मानव के लिए, यह मानव ने इस प्रकार से कार्य किए हैं कि उसके लिए जन धन की हानि हो। तो प्रकृति के लिए तो तटस्थ है, मूल्य तटस्थ रहता है, ना अच्छा होता है और ना बुरा, परंतु मानव दृष्टिकोण से परिवर्तन मूल्य बोझिल हो जाता है। यहाँ पर मानवीय जो दृष्टिकोण है वो देखने वाली बात है कि इसके लिए क्या परिवर्तन हो रहा है। कुछ परिवर्तन अपेक्षित और अच्छे होते हैं, जैसे ऋतुओं में परिवर्तन होना, ऋतुओं में परिवर्तन होना अच्छी बात है, फलों का पकना। जबकि कुछ परिवर्तन अनपेक्षित और बुरे होते हैं, जैसे भूकंप, बाढ़, युद्ध आदि जो परिवर्तन है वो क्या है, बेकार माने जाते हैं, अनपेक्षित माने जाते हैं, बुरे माने जाते हैं। तो परिवर्तन देखने के नजरिए पर होता है बच्चों कि हम किस नजरिए से या कितने लाभ के लिए परिवर्तन देख रहे हैं। तो यह सब क्या है, दृष्टिकोण पर आधारित है। सामान्यतः आपदा और विशेष रूप से प्राकृतिक आपदाओं से मानव हमेशा भयभीत रहता है। जो प्राकृतिक आपदाएं हैं वो कब आ जाए, किस रूप में आ जाए, इससे मानव हमेशा शुरुआत से ही, मानव के सभ्यता का जब से विकास हुआ है बच्चों, तब से ही मानव इससे भयभीत रहा है। पहले अल्प ज्ञान होने की वजह से हम इसे प्राकृतिक रूप से अल्पज्ञानी के रूप में हम इसको स्वीकार करते थे, लेकिन हम धीरे धीरे जैसे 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 ज्ञान की वृद्धि होती गई, विज्ञान में प्रगति होती गई, हम इसके बारे में जानने लग गए। लेकिन हमारे बस की बात नहीं है कि हम इसे रोक सकें, लेकिन हम इस प्रकार के बचाव या उपाय कर सकते हैं जिससे कि विशाल जन और धन की हानि को रोका जा सके। लंबे समय तक भौगोलिक साहित्य में आपदाओं को प्राकृतिक बलों का परिमाण माना जाता है। जो आपदाएं थे वो प्राकृतिक रूप से, प्राकृतिक बलों के रूप में मानते हैं, ले, लेकिन मानव को इनका अबोध असहाय शिकार माना कि मानव बेचारा क्या करे, इसका शिकार होता है। प्राकृतिक रूप से ये जो प्राकृतिक आपदाएं आती हैं ये नेचुरल होती है और मानव बेचारा असहाय है, अबोध है, क्या करे, इस प्रकार से समस्या से ग्रस्त रहता है। परंतु प्राकृतिक बल ही आपदाओं के एकमात्र कारक नहीं है। ये बहुत बड़ी बात है बच्चों कि प्राकृतिक बल ही आपदाओं के कारण नहीं है, कहीं ना कहीं मानव भी इसके लिए जिम्मेदार है। और वो किस प्रकार से है देखते हैं। आपदाओं की उत्पत्ति का संबंध मानव क्रियाकलापों से भी है। कुछ मानवीय गतिविधियां तो सीधे रूप से इन आपदाओं के लिए उत्तरदायी होती है। तो यदि हम हम जानते हैं बच्चों कि हमें नदी के समीप, नदी के किनारों पर मकान या आवास नहीं बनाने चाहिए, लेकिन फिर भी हम अपने लालच के कारण वहां पर बनाते हैं और जब बाढ़ आती है तो समस्या पैदा होती है। तो ये गलती किसकी, क्या बाढ़ की है, प्रकृति की है या नदी की है? बिल्कुल नहीं, वो तो अपना कार्य कर रही है। गलती मानव की है कि उसने ऐसे स्थानों पर अपने आवास बनाए जो कि बाढ़ के क्षेत्र हैं आदि। यह हमने एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाया बच्चों। उसी प्रकार से दूसरे जो प्रकृति के आपदाएं जो होती है, प्राकृतिक जो आपदाएं होती है, उसमें जन धन की जो विशाल हानि होती है, यहाँ पर इस प्रकार से मानवीय जो क्रियाकलाप है वो भी जिम्मेदार होते हैं। अब आपदा क्या है बच्चों, इसके बारे में देख लेते हैं। एक परिभाषा दी हुई है हमारी पुस्तक में कि आपदा कहते किसे हैं। कि आपदा प्राय एक अनपेक्षित घटना है, पहले से हम बता नहीं सकते कि इस प्रकार की आपदा कब आएगी या कैसे किस रूप में आएगी। तो अनपेक्षित घटना है जो ऐसी ताकतों द्वारा घटित होती है जो मानव के नियंत्रण में नहीं है, अर्थात प्राकृतिक रूप से यह आपदाएं आती है, मानव के नियंत्रण में नहीं होती। यह थोड़े समय में और बिना चेतावनी के घटित होती है, अल्प समय में होती है, पहले से कोई चेतावनी इस प्रकार की नहीं दी होती कि जिसके बारे में हम इसका बचाव कर सके, जिसकी वजह से मानव जीवन के क्रियाकलाप अवरुद्ध होते हैं तथा बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान होता है। अतः इससे निपटने के लिए हमें सामान्यतः दी जाने वाली वैधानिक आपातकालीन सेवाओं की अपेक्षा अधिक प्रयत्न करने पड़ते हैं। तो हमें इसके लिए बचाव के लिए अधिक प्रयत्न करने पड़ते हैं। यह आपदा के रूप में हमारे यहाँ पर परिभाषित है। भोपाल गैस त्रासदी, अब भोपाल गैस त्रासदी किसके लिए जिम-, कौन जिम्मेदार था इसके लिए बच्चों? मानव खुद जिम्मेदार था कि उसने इस प्रकार की गैस त्रासदी, त्रासदी को आमंत्रित किया। चेरनोबिल नाभिकीय आपदा, जो चेरनोबिल जो नाभिकीय आपदा हुई थी रूस के अंदर, वो कौन जिम्मेदार था? तत्कालीन जो यूएसएसआर था उसमें जब चेरनोबिल नाभिकीय आपदा हुई थी बच्चों, वहां पर कौन जिम्मेदार था? मानव जिम्मेदार था। युद्ध, युद्ध में कौन जिम्मेदार होते हैं? मानव जिम्मेदार होते हैं। अपनी लालसाओं के कारण, अपने लालच के कारण युद्ध होते हैं। सीएफसी, क्लोरोफ्लोरो की जो कार्बन की जो घटनाएं होती है, क्लोरोफ्लोरो कार्बन की अतिशय मात्रा में वायुमंडल में इसका निस्तारण कर देना, वायुमंडल में इसको रिलीज कर देना, इसके कारण समस्या पैदा होना, हरित गृह गैसों का प्रभाव होना, ये सब क्या है? ये मानवीय कारक है बच्चों। गैसें वायुमंडल में छोड़ना तथा ग्रीन हाउस गैसें, ध्वनि प्रदूषण, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण तथा मिट्टी मृदा प्रदूषण संबंधी पर्यावरण प्रदूषण आदि आपदाएं इसके उदाहरण हैं। ये किसके कारण है? मानवीय क्रियाकलापों के उदाहरण यहाँ पर देखे जाते हैं और ये बहुत बड़ी विनाशकारी घटनाएं होती है। कुछ मानवीय गतिविधियां परोक्ष रूप से भी आपदाओं को बढ़ावा देती है।
वनों को काटने की वजह से भूस्खलन देखा जाता है। बाढ़, भंगुर जमीन पर निर्माण कार्य और अवैज्ञानिक भूमि उपयोग कुछ उदाहरण है जिनकी वजह से आपदा परोक्ष रूप से प्रभावित होती है। अब बच्चों यदि हम भूस्खलन की घटना देखें, बाढ़ की घटना देखें, भंगर भंगुर जमीन पर ऐसी जमीन जहां जो वहां पर क्या होगा, निर्माण कार्य होगा, जो भंगुर जमीन है तो क्या होगी, बाढ़ की घटना होगी, मकान गिर सकते हैं, किसी प्रकार की आपातकालीन स्थिति आ सकती है, भूस्खलन आ सकता है, बाढ़ हो सकती है। यदि हमने वनों उन्मूलन किया, वन उन्मूलन के कारण समस्या पैदा हो सकती है। तो ये किसकी वजह से है, मानवीय क्रियाकलापों की वजह से है। यह सर्वमान्य है कि पिछले कुछ सालों से मानवकृत आपदाओं की संख्या और परिणाम दोनों में ही वृद्धि हुई है। मानवकृत जो आपदाएं हैं उनकी संख्या में और परिमाण में दोनों में ही इनमें वृद्धि पाई जाती है और कई स्तर पर ऐसी घटनाओं से बचने के लिए भरसक प्रयत्न किए जा रहे हैं। अब मानव के लालच के कारण औद्योगिकरण, नगरीकरण, संसाधनों पर दबाव, वनों का उन्मूलन होना, यह सब क्या है बच्चों? यह मानव के द्वारा ऐसे किए गए क्रियाकलाप हैं जिससे कि प्राकृतिक आपदाओं को बुलावा दिया जाता है। और यह मानवीय जो लालच है, यह जो मानव का जो लालच है बच्चों, यह इन चीज़ों को बुलावा देता है और बाद में पछताता कौन है, समस्या किसको होती है, स्वयं मानव को। ठीक है। यद्यपि इस संदर्भ में अब तक सफलता नाम मात्र के हाथ लगी है, परंतु इन मानवकृत आपदाओं में कुछ का निवारण संभव भी हो सकता है। लगातार रूप से विश्व समुदाय इस पर कार्य कर रहा है। इस पर जो विद्वान हैं, जो चिंतन का कार्य कर रहे हैं, शोध का कार्य कर रहे हैं कि इन्हें किस प्रकार से हम कम कर सके। इसके विपरीत प्राकृतिक आपदाओं पर रोक लगाने की संभावना बहुत कम है, क्योंकि प्राकृतिक आपदाओं को कंट्रोल करना मानव के वश की बात नहीं है। लेकिन हम किसे इससे होने वाली जो जन धन हानि है उसको कम कर सकते हैं। आपदाओं को कम नहीं कर सकते, लेकिन होने वाली जन धन हानि को कम कर सकते हैं। इसलिए सबसे अच्छा तरीका है इसके असर को कम करना और इनका प्रबंध करना कि इनका हम किस प्रकार से प्रबंधन कर सकें इन आपदाओं का, कि जिससे कि हानि न्यूनतम हो। इस दिशा में विभिन्न स्तरों पर कई प्रकार के ठोस कदम उठाए गए हैं, जिनमें भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना, यदि हम भारत की बात करें तो भारत में इस प्रकार के कदम उठाए गए हैं, जैसे कि भारतीय राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में रियो द जेनेरियो ब्राजील में भूशिखर सम्मेलन जो कि 1992-93 में हुआ था। ठीक है, यहाँ पर जो अर्थ समिट हुई थी रियो द जेनेरियो में बच्चों, तो उस वहाँ पर विश्व समुदाय इकट्ठा हुआ और मई उन्नीस सौ चौरानवे में योकोहामा जापान में आपदा प्रबंध पर विश्व संगोष्ठी आदि विभिन्न स्तरों पर इस दिशा में उठाए जाने वाले कदम हुए। तो यदि हम बात करें न केवल भारतीय स्तर पर लेकिन विश्व स्तर पर भी इस पर अथक प्रयास हुए हैं कि हम इन आपदाओं को कम किस प्रकार से कर सके। तो भारत में यदि हम बात करें तो राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन संस्थान की स्थापना हुई और इस प्रकार के जो कार्य है, एक बल का कार्य किया जो ना केवल राष्ट्रीय स्तर पर लेकिन विभिन्न राज्यों के अपने स्तर पर भी यहाँ पर कार्य कर रहे हैं। और इस प्रकार की आपदा होने पर उनको अलर्ट कर दिया जाता है, उनको चेतावनी जारी कर दी जाती है और युद्ध स्तर पर वो कार्य करने लग जाते हैं, बचाव के कार्य वहाँ पर करने लग जाते हैं। तिरानवे, बानवे तिरानवे में जो बच्चों ब्राजील के अंदर रियो द जेनेरियो के अंदर अर्थ समिट हुआ था, जिसे रियो के नाम से हम जानते हैं, उसके बाद Rio plus ten, Rio plus twenty अर्थात 2002, 2012 आदि में भी वहां पर सम्मेलन हुए और विश्व समुदाय इस पर कार्य लगातार रूप से कर रहा है, चिंतन मनन कर रहा है कि हमें और किस प्रकार से यहाँ पर जो आपदाओं को कम करने का जो कार्य है वो कर सके। और इसी के साथ में एक और बड़ा प्रयास किया गया बच्चों कि मई उन्नीस सौ चौरानवे में जापान के अंदर जो याकोहामा नाम का जो स्थान है वहां पर इस प्रकार की आपदा प्रबंध पर विश्व संगोष्ठी का आयोजन किया गया और इसके बारे में हम इसी चैप्टर में पढ़ेंगे। ठीक है, प्राय ये देखा गया है कि विद्वान आपदा और प्राकृतिक संकट शब्दों का इस्तेमाल एक दूसरे की जगह पर कर लेते हैं। यहां पर दोनों में अंतर है बच्चों कि एक तो आपदा, एक प्राकृतिक संकट, दोनों में बड़ा अंतर है। दोनों में अंतर है कि हालांकि कुछ विद्वान इन दोनों को एक साथ ले लेते हैं, ये दोनों एक दूसरे से संबंधित है परंतु फिर भी इनमें अंतर है, इसलिए इन दोनों में भेद करना आवश्यक है कि दोनों में किस प्रकार से अंतर देखा जाता है। प्राकृतिक संकट की यदि हम बात करें, प्राकृतिक संकट की, तो प्राकृतिक पर्यावरण में हालात के वे तत्व हैं जिनसे जन धन या दोनों को नुकसान पहुंचने की संभावना होती है। तो प्राकृतिक संकट में क्या होता है, प्राकृतिक पर्यावरण के अंदर, पर्यावरण में ही ऐसे हालात, ऐसे तत्व विद्यमान होते हैं जिनसे जन धन या दोनों को नुकसान पहुंचने की संभावना होती है, जबकि यह बहुत तीव्र हो सकते हैं या पर्यावरण विशेष के स्थायी पक्ष भी हो सकते हैं, जैसे कि महासागरीय धाराएं, हिमालय में तीव्र ढाल तथा अस्थिर संरचनात्मक आकृतियां अथवा रेगिस्तान तथा हिमाच्छादित क्षेत्र में विषम जलवायु दशाएं, जो कि क्या है, प्राकृतिक संकट के रूप में हमें प्राप्त होते हैं। ये आपदाएं नहीं है, यह आपदाएं नहीं है, प्राकृतिक संकट है। क्यों, कैसे, किस प्रकार से होते हैं? महासागरीय धाराओं के द्वारा हिमालय में तीव्र ढाल तथा अस्थिर संरचनात्मक आकृतियां प्राप्त हो सकते हैं, रेगिस्तान में तथा हिमाच्छादित क्षेत्रों में विषम जलवायु की प्राप्ति, ये प्राकृतिक संकट होते हैं। लेकिन यदि हम बात करें बच्चों कि प्राकृतिक संकट की तुलना में प्राकृतिक आपदाएं अपेक्षाकृत तीव्रता से घटित होते हैं, अचानक से घटित होती है। जो संकट है वो लगातार चलने वाली चीज है, वो वहां पर विषम प्रकार का क्षेत्र मिलेगा, संकट स्थिति होगी, लेकिन आपदा के अंदर अचानक से तीव्रता से घटना घटित होती है और बड़े पैमाने पर जनधन की हानि तथा सामाजिक तंत्र जीवन का छिन्न भिन्न कर देती है और उन पर लोगों का बहुत कम या कुछ भी नियंत्रण नहीं रहता। ठीक है, तो संकट और आपदा दोनों में अंतर हमें कर सकते हैं। आपदा अचानक से होने वाली घटना है, मनुष्य के नियंत्रण से बाहर की है, पहले से सूचना नहीं दी हुई होती, ठीक है, जैसे कि भूकंप है, ज्वालामुखी आदि चीजें। लेकिन जो संकट है, प्राकृतिक जो संकट है, उस वहां पर हानि तो वहां पर भी होगी बच्चों, दोनों जगह पर होगी, जनधन की हानि होगी, लेकिन ये अचानक से नहीं आते, लगातार रूप से चीजें हमें दिखाई देती है और संकट के रूप में हमें प्राप्त होते हैं, ठीक। तो यहाँ पर इस तरीके की चीजें हमने दोनों में विभेद देखा। सामान्यतः प्राकृतिक आपदाएं संसार भर के लोगों के व्यापकीकरण या जनरलाइज अनुभव होते हैं और दो आपदाएं ना तो समान होती है और न उनमें आपस में तुलना की जा सकती है। तो आपदाएं समान नहीं होती, उनकी तुलना नहीं होती, अलग-अलग प्रकार की अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग कारणों से आपदाएं आती है। प्रत्येक आपदा अपने नियंत्रणकारी सामाजिक पर्यावरणीय घटकों, सामाजिक अनुक्रिया जो यह उत्पन्न करते हैं तथा जिस ढंग से प्रत्येक सामाजिक वर्ग इनसे निपटता है अद्वितीय होती है। अलग-अलग क्षेत्रों में अब बच्चों देख, देखा जाए कि भुज के अंदर आने वाला जो भूकंप है वो अलग प्रकार का, हिमालयी क्षेत्रों में जो भूकंप आया वो अलग प्रकार का, लातूर में जो भूकंप आता है वो जो आया था बच्चों वो अलग प्रकार का, या फिर हम बात करें अलग-अलग जापान में जो आने वाला जो भूकंप है वो अलग-अलग प्रकार का। तो अलग-अलग क्षेत्रों में और उसकी प्रतिक्रिया किस प्रकार से हुई, बच्चों हमें जानते हैं कि प्रतिक्रिया पर भी यहाँ पर निर्भर होता है कि उसकी प्रतिक्रिया किस प्रकार की हुई, कितने जनधन की वहाँ पर हानि हुई। तो इस तरीके से अलग-अलग जो आपदाएं होंगी उनका प्रभाव भी अलग-अलग रूप में हमें देखने को मिलेगा। उपरोक्त विचार तीन महत्वपूर्ण चीजों को इंगित करता है। पहला, जो पहला विचार है वो है प्राकृतिक आपदा के परिमाण, गहनता, बारंबारता तथा इसके द्वारा किए गए नुकसान समयांतर पर बढ़ते जा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर पहला जो है प्राकृतिक आपदा के परिमाण को देखेगा, गहनता को, बारंबारता को और इसके द्वारा दिए गए नुकसान का को भी यहाँ पर देखेंगे। दूसरा जो है बच्चों, संसार के लोगों में इन आपदाओं द्वारा पैदा किए गए भय के प्रति चिंता बढ़ रही है तथा इनसे जान माल की क्षति को कम करने का रास्ता ढूंढने का प्रयास कर रहे हैं और अंतर प्राकृतिक आपदा के प्रारूप में समयांतर पर महत्वपूर्ण परिवर्तन आया है। तो यहाँ पर इनमें समय अंतर पर बढ़ते जा रहे हैं। पहला तो भाग यह है कि लगातार रूप से इनके परिमाण में, इनकी गहनता में, बारंबारता में लगातार रूप से ये आ रहे हैं प्राकृतिक आपदाएं। दूसरा, यदि हम बात करें तो दो दूसरी चीज़ क्या इंपॉर्टेंट है बच्चों कि संसार के जो लोग हैं इनके प्रति अवेयरनेस किस प्रकार से बढ़े, इस पर भी कार्य कर रहे हैं। प्राकृतिक आपदाओं एवं संकटों के अवगम में परिवर्तन भी आया है। पहले प्राकृतिक आपदाएं एवं संकट दो परस्पर अंतर संबंधी परिघटनाएं समझी जाती थी, अर्थात जिन क्षेत्रों में प्राकृतिक संकट आते थे वे आपदाओं के द्वारा भी सुभेद थे। जहां पर संकट आते थे वहां पर आपदाएं भी आती थी। अतः उस समय मानव पारिस्थितिक तंत्र के साथ ज्यादा छेड़छाड़ नहीं करता था। तो उस समय जब संकट आते थे बच्चों, जब प्राकृतिक संकट थे वहां पर आपदाओं का आना था और इस वजह से मानव ने उस क्षेत्र में छेड़खानी करना ज़्यादा जायज नहीं समझा। तो उस समय मानव वहां पर छेड़खानी उन क्षेत्रों में नहीं करते थे क्योंकि संकट स्थिति थी और संकट कब आपदा में तब्दील हो जाए इसका मानव को भान था। ठीक है, संकट कब आपदा में तब्दील हो जाए इसका मानव को भान था, मानव को पता था, इसलिए वहां पर ज़्यादा वो छेड़खानी नहीं करता था। लेकिन इसलिए इन आपदाओं से नुकसान कम होता था। तकनीकी विकास ने मानव को पर्यावरण को प्रभावित करने की बहुत क्षमता प्रदान कर दी है। ठीक है, इसलिए मानव वहां पर छेड़खानी नहीं करता था। लेकिन यदि बात करें परिमाणतः मनुष्य ने आपदा के खतरे वाले क्षेत्रों में गहन क्रियाकलाप शुरू कर दिए और इस प्रकार आपदाओं को सुभेदता को बढ़ा दिया। अब यदि हम कार्यकलाप वहां पर करेंगे, मैंने अभी उदाहरण के द्वारा बताया बच्चों कि बाढ़ के मैदान में या बाढ़ के क्षेत्र में हम निवास करेंगे, हम आवास की सुविधा देंगे तो बाढ़ आएगी तो उनको तो विनाश करेगी, मकानों को तो ढाएगी, बाढ़ तो आएगी। तो हमें पता था बच्चों कि यदि ये क्षेत्र बाढ़ का है, यहाँ पर पानी आ सकता है, नदी प्रवाहित हो सकती है, तो हमें उस क्षेत्र में निवास नहीं करना चाहिए था, आवास नहीं करना चाहिए था। लेकिन मानव ने क्या किया, तकनीकी विकास किया, नई नई तकनीकी के द्वारा उस पर कार्य किया और उससे वहां पर निवास करना चालू कर दिया। तो जिससे क्या हुआ, यदि बाढ़ आई तो उसे समूह से क्षेत्र को बहा करके ले गई, अपार जनधन की हानि वहां पर हुई। तो ये एक उदाहरण के द्वारा मैंने यहाँ पर बताया। अधिकांश नदियों के बाढ़ मैदानों में भू उपयोग तथा भूमि की कीमतों के कारण तथा तटों पर बड़े नगरों एवं बंदरगाहों जैसे मुंबई, चेन्नई आदि के विकास ने इन क्षेत्रों को चक्रवातों, प्रभंजनों तथा सुनामी आदि के लिए सुभेद्य बना दिया है। तो बच्चों, क्या पहले जब इन बड़े-बड़े महानगर समुद्र तटीय स्थिति में जो पाए जाते हैं, क्या जब पहले जब इतने बड़े महानगर समुद्र तटीय क्षेत्र में नहीं थे, क्या उस समय सुनामी नहीं आती थी? क्या उस समय चक्रवात नहीं आते थे? क्या उस समय प्रभंजन नहीं आते थे? बिल्कुल आते थे बच्चों, प्राकृतिक क्रियाएं तो पहले भी होती थी, लेकिन उस समय हम इन तटीय क्षेत्रों में ज़्यादा आवासीय सुविधा नहीं प्रदान करते थे, ज़्यादा लोग उन क्षेत्रों में नहीं रहते थे, इसलिए हानि भी कैसी होती थी, कम होती थी, आपदा नहीं होती थी। लेकिन हमने क्या किया, तकनीक के विकास के साथ में उस क्षेत्रों में रहने लगे, बड़े-बड़े महानगरों का निर्माण होने लगा और जब चक्रवात, सुनामी, प्रभंजन आदि स्थितियों की जब वहां पर आई तो वहां भारी मात्रा में जनधन की हानि हुई। पिछले 60 वर्षों में 13 गंभीर प्राकृतिक आपदाओं से विभिन्न देशों में मरने वालों की परिमाण दर्शाता है कि आपदाएं कितनी गंभीर होती है। इसको हम देखेंगे यहाँ पर कि 13 जो गंभीर प्राकृतिक आपदाएं कौन-कौन सी आई पिछले 60 वर्षों में। प्राकृतिक आपदाओं ने विस्तृत रूप से जन धन की हानि की है और इस स्थिति से निपटने के लिए भरसक प्रयत्न किए जा रहे हैं। अब इस यहाँ पर हम इस टेबल से देख सकते हैं कि 1948 से अब तक की प्रमुख 13 प्राकृतिक आपदाएं कौन-कौन सी है। तो बच्चों, उन्नीस सौ अड़तालीस में जो सोवियत संघ था, जो वर्तमान में क्या है, अब रूस है, तो रूस जो पहले सोवियत संघ कहलाता था, वहां पर उन्नीस सौ अड़तालीस में भूकंप की स्थिति आई और लगभग एक लाख दस हजार लोगों की मृत्यु हो गई। तो भूकंप की स्थिति आने से एक लाख दस हजार लोगों की मृत्यु हुई उन्नीस सौ अड़तालीस में। उन्नीस सौ उनचास में चीन में बाढ़ के कारण लगभग सत्तावन हजार लोगों की मृत्यु हो गई। उन्नीस सौ चौवन में चीन में ही बाढ़ के कारण लगभग तीस हजार लोगों को काल का ग्रास बनना पड़ा। उन्नीस सौ पैंसठ में पूर्वी पाकिस्तान, जिसे जिसे हम अब बांग्लादेश बोलते हैं, वहां पर एक चक्रवात, जिसे उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहते हैं, चक्रवात के कारण लगभग छत्तीस हजार लोगों को मृत्यु सैया पर जाना पड़ा। उन्नीस सौ अड़सठ में बच्चों ईरान के अंदर भूकंप आया और उसमें तीस हजार लगभग लोगों की मृत्यु हुई। उन्नीस सौ सत्तर में बच्चों पेरू के अंदर उन्नीस सौ सत्तर में पेरू में भूकंप आया, जिसमें लगभग छियासठ हजार सात सौ चौरानवे, लगभग छियासठ सड़सठ हजार लोगों को मृत्यु प्राप्त हुई। उसी प्रकार से उन्नीस सौ सत्तर में बांग्लादेश, जिसमें चक्रवात की स्थिति के कारण लगभग पाँच लाख लोगों को, बच्चों बहुत बड़ी संख्या, लगभग पाँच लाख लोगों को वहां पर मृत्यु प्राप्त हुई। और इकहत्तर में यदि हम बात करें तो भारत में चक्रवात के द्वारा तीस हजार लोगों की मृत्यु हुई। उन्नीस सौ छिहत्तर में चीन में भूकंप के द्वारा सात लाख लोगों की मृत्यु हुई। बहुत बड़ी तादाद है और ये प्राकृतिक आपदाएं हैं। तो बच्चों यह प्राकृतिक जो आपदाएं हैं, प्राकृतिक जो संकट के रूप में आपदाओं का निर्माण हुआ। संकट तो पहले से भी था, क्या वहां पर चक्रवात नहीं आता था? पहले भी आता था। क्या वहां पर भूकंप नहीं आता था? क्या वहां पर बाढ़ जैसी स्थिति नहीं थी? पहले भी होती थी। लेकिन मानवीय जो क्रियाकलाप है, मानव के द्वारा जो बसावट हुई या मानव के द्वारा जो क्रियाकलाप हुई, उनके कारण ज्यादा मृत्यु प्राप्त हुई। उसके बाद यदि हम बात करें तो उन्नीस सौ नब्बे में ईरान में भूकंप के कारण लगभग पचास हजार लोगों को मृत्यु प्राप्त हुई और दो हज़ार चार में इंडोनेशिया, श्रीलंका, भारत आदि जो क्षेत्र है जो कि सुनामी के द्वारा प्रभावित हुए थे, उसमें पाँच लाख लोगों को मृत्यु का ग्रास बनना पड़ा। उसके बाद यदि हम बात करें दो हज़ार पाँच में पाकिस्तान और भारत जो कश्मीर वाला जो क्षेत्र है वहां पर भूकंप के द्वारा लगभग सत्तर हजार लोगों की मृत्यु प्राप्त हुई और दो हज़ार ग्यारह में जापान में सुनामी के द्वारा लगभग पंद्रह हजार आठ सौ बयालीस मृत्यु हुई। तो इतनी बड़ी तादाद में मात्र साठ सत्तर वर्षों में बच्चों, ये साठ सत्तर वर्ष बहुत छोटा समय होता है, ठीक है। मानवीय सभ्यता में या पृथ्वी में साठ सत्तर वर्षों का बहुत बड़ा योगदान नहीं होता। तो इतने कम समय में इतनी बड़ी बड़ी आपदाएं हमने देखने को मिली है। अब यहाँ पर ये जो प्राकृतिक जो आपदाएं हुई हैं, इसके लिए प्रकृति तो जिम्मेदार है ही, साथ में इसके लिए बच्चों मानव स्वयं भी प्रमुख रूप से जिम्मेदार है।
यह भी महसूस किया जा रहा है कि प्राकृतिक आपदा द्वारा पहुंचाई गई क्षति के परिणाम, भूमंडलीय प्रतिघात और अकेले किसी राष्ट्र में इतनी क्षमता नहीं कि वह इन्हें सहन कर सके। अकेला जो देश है वो इस प्रकार की समस्याओं को सहन कर सके या इस पर कार्य करे, अकेले देश की बस की बात नहीं है। पूरे समूचे पृथ्वी के जो क्षेत्र हैं या समूचे राष्ट्रों को, पूरे दुनिया के देशों को इस पर कार्य करना चाहिए और इस पर मनन करना चाहिए। अतः उन्नीस सौ निवासी में संयुक्त राष्ट्र सामान्य असेंबली में इस मुद्दे को उठाया गया और मई उन्नीस सौ चौरानवे में जापान के योकोहामा नगर में आपदा प्रबंधन की विश्व कॉन्फ्रेंस में इसे औपचारिकता प्रदान कर दी गई और यही बाद में योकोहामा रणनीति तथा अधिक सुरक्षित संसार के लिए कार्य योजना कहा गया। एक कार्य योजना का निर्माण किया गया, इसका नाम है योकोहामा रणनीति तथा अधिक सुरक्षित संसार के लिए कार्य योजना और इसका विस्तृत अध्ययन हम अभी यहाँ पर करेंगे। कब किया था? उन्नीस सौ चौरानवे में। कहाँ पर? जापान के योकोहामा में, ठीक है। और ये इसका शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ निवासी में संयुक्त राष्ट्र सामान्य जो जनरल असेंबली होती है वहां पर इस प्रकार की मुद्दे को उठाया गया था और वहां पर जब मुद्दे को उठाया गया था उसके पश्चात यह निर्धारित किया गया कि मई उन्नीस सौ चौरानवे में योकोहामा शहर में इस पर कार्य करेंगे। अब बच्चों देखेंगे कि प्राकृतिक आपदाओं का वर्गीकरण किस प्रकार से हम कर सकते हैं। तो विश्व भर में लोग विभिन्न प्रकार की आपदाओं को अनुभव करते हैं और उनका सामना करते हुए सहन करते हैं। अब लोग इनके बारे में जागरूक हैं और इससे होने वाले नुकसान को कम करने की चेष्टा में कार्यरत हैं। इसके प्रभाव को कम करने के लिए विभिन्न स्तरों पर विभिन्न कदम उठाए जा रहे हैं। पहले बच्चों इतने लोग अवेयर नहीं होते थे, लेकिन वर्तमान में हमने देखा, हमने अभी टेबल के द्वारा भी देखा था कि विभिन्न आपदाओं के आने के कारण अपार जनधन की हानि वहां पर हुई, लाखों की संख्या में लोग बाल मृत्यु को प्राप्त हुए। और इसी कारण से वर्तमान में न केवल सरकारें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बल्कि स्थानीय स्तर पर भी नागरिकों समूह के रूप में भी कार्य कर रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर लोगों को अवेयर करने का काम भी हो रहा है। इनमें वैज्ञानिक रूप से, साइंटिफिक तरीके से किस प्रकार से इनको हम कम कर सकते हैं उस पर भी विचार कर रहे हैं। तो प्राकृतिक आपदाओं से दक्षता से निपटने के लिए उनकी पहचान, वर्गीकरण को एक प्रभावशाली वैज्ञानिक कदम समझा जा रहा है। ये प्रभावशाली भी है और वैज्ञानिक कदम भी है। प्राकृतिक आपदा को मोटे तौर पर चार प्रकारों में वर्गीकृत किया जा सकता है। भारत उन देशों में है जहां सभी प्राकृतिक आपदाएं घटित हो चुकी है। तो जितनी भी प्राकृतिक आपदाएं हम देखेंगे बच्चों, यहाँ भारत में लगभग लगभग सभी प्रकार की प्राकृतिक आपदाएं घटित हो चुकी है और इसे मोटे तौर पर हमने चार प्रमुख भागों में वर्गीकृत किया है कि प्राकृतिक आपदाओं को चार प्रमुख भागों में बांटा है। पहला है वायुमंडलीय, दूसरा है भौमिक या भूमि से संबंधित, पृथ्वी से संबंधित, तीसरा है जलीय और चौथा है जैविक आपदाएं, जीवों से संबंधित आपदाएं। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि वायुमंडलीय जो आपदाएं हैं वो कौन-कौन सी है। बर्फानी तूफान, बर्फ के जो महत्वपूर्ण जो तूफान आते हैं, तड़ित झंझा, तड़ित, टोर्नेडो, उष्णकटिबंधीय चक्रवात, सूखा, करकापात जिसे ओला पड़ना हम कहते हैं, पाला, लू, शीतलहर आदि ये क्या है, वायुमंडलीय, ये जलवायुविक प्रणाली के द्वारा होने वाले प्राकृतिक आपदाएँ हैं। दूसरी हम बात करें यदि भूमि से, पृथ्वी से भूकंप, ज्वालामुखी, भूस्खलन, हिमघाव, हिमघाव का मतलब होता है हिमस्खलन, हिम के रूप में नीचे स्खलन होना, अवतलन, मृदा अपरदन आदि जो है ये भौमिक प्राकृतिक आपदाएँ मानी जाती है। जलीय रूप में बाढ़, ज्वार, महासागरीय धाराएँ, तूफान, महोर्मी और सुनामी, ठीक है, ये जलीय आपदाओं के रूप में हमें प्राप्त होती है। और चौथा है बच्चों जैविक, पौधे व जानवर उपनिवेशक के रूप में, ठीक है, जैसे टिड्डिया वगैरह होती है, टिड्डिया इत्यादि, कीट ग्रसन, फफूंद, बैक्टीरिया और वायरल संक्रमण, बर्ड फ्लू, डेंगू इत्यादि जो आकस्मिक जो घटनाएँ हैं, आकस्मिक जो बीमारियां आ जाती है, उनके बारे में यहाँ पर जैविक आपदाएँ देखी जा सकती है। ठीक है, तो यहाँ हमने चार प्रमुख भागों में आपदाओं को बांटा है। इसके बाद देखते हैं कि इन आपदाओं की वजह से भारत में हर वर्ष हजारों लोगों की जान जाती है और करोड़ों रुपए का माली नुकसान भी देखने को पड़ता है। न केवल जन की हानि होती है बल्कि धन की भी यहाँ पर भारी मात्रा में हानि देखी जाती है। और भारत में बच्चों ये लगभग सभी प्रकार की आपदाएँ पाई जाती है। अब है प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण का अंतर्राष्ट्रीय दशक योकोहामा रणनीति तथा सुरक्षित संसार के लिए कार्य योजना, जो हमने अभी पढ़ा था कि मई उन्नीस सौ चौरानवे में जिस पर योकोहामा जापान में कार्य किया गया था, उसका विस्तृत किस प्रकार से कार्य योजना की गई थी उसके बारे में हम यहाँ पर देखेंगे कि संयुक्त राष्ट्र के सभी सदस्य देश तथा अन्य देशों की एक बैठक प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण, जिसका नाम क्या था, प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण विश्व कॉन्फ्रेंस 23 से 27 मई उन्नीस सौ चौरानवे को योकोहामा नगर में हुई थी, जो कहां पर है, जापान देश में है। जापान देश में योकोहामा नगर है, उसमें 23 मई से 27 मई उन्नीस सौ चौरानवे में आयोजित की गई थी, जिसका क्या नाम था, प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण। इसमें कौन-कौन से कार्य किए गए थे उसके बारे में देखते हैं। इस बैठक में स्वीकार किया गया कि पिछले कुछ वर्षों में प्राकृतिक आपदाओं के कारण मानव जीवन तथा आर्थिक क्षति अधिक हुई है। तो यहाँ पर यह सभी जो देशों की जो मीटिंग हुई उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया, स्वीकार किया कि इस प्रकार की समस्या हमारे यहाँ पर है तथा समाज सामान्यतः प्राकृतिक आपदाओं के लिए सुभेद्य हो गया है और जो प्राकृतिक आपदाएँ हैं वो लगातार रूप से हमें परेशान कर रही है। यह भी स्वीकार किया गया कि यह आपदाएँ विशेषतः विकासशील देशों के गरीबों एवं साधनहीन समुदायों को अधिक प्रभावित करती है, क्योंकि ये देश इनका मुकाबला करने के लिए तैयार नहीं होते। जो विकसित देश है, जो बच्चों विकसित देश है, वहां पर संसाधनों की अधिकता होने के कारण वो इन प्राकृतिक आपदाओं को से समस्याग्रस्त नहीं होते या कम समस्याग्रस्त होते हैं। लेकिन जो विकासशील देश है, जो गरीब देश है, जो पिछड़े देश है, वहां पर बहुत ज़्यादा समस्या पैदा हो जाती है जब ये प्राकृतिक आपदाएं होती है। वहां पर विभिन्न प्रकार के संसाधनों की कमी देखी जाती है।
इसलिए इस बैठक में एक दशक तथा उसके बाद भी इन आपदाओं से होने वाली क्षति को कम करने की रणनीति याकोहामा रणनीति के नाम से अपनाई गई। विश्व बैठक में प्राकृतिक आपदा न्यूनीकरण के लिए पारित प्रस्ताव निम्नलिखित है। और वहां पर जो बैठक हुई उसमें प्रमुख जो प्रस्ताव पारित हुए थे उनकी स्थिति हम देख लेते हैं कौन कौन से हुए थे। पहला है, यह दर्ज होगा कि हर देश की प्रमुख जिम्मेदारी है कि वे प्राकृतिक आपदा से अपने नागरिकों की रक्षा करें। यह देशों की जिम्मेदारी है कि अपने नागरिकों की रक्षा करें प्राकृतिक आपदाओं से। तो पहला कार्य यह हुआ। दूसरा है, यह विकासशील देशों, विशेष रूप से सबसे कम विकसित एवं चारों ओर से भूआबद्ध जो देश हैं तथा छोटे द्वीपीय विकासशील देशों पर अग्रता पूर्वक ध्यान देगा। तो जो छोटे देश हैं, गरीब देश हैं, भूआबद्ध जो देश हैं, जिनका बाहरी देशों से समुद्री संपर्क नहीं है, उन पर कार्य करेंगे। जहां भी ठीक समझा जाएगा वहां आपदा से बचाव, निवारण, तैयारी के लिए राष्ट्रीय स्तर पर कानून बनाकर क्षमता एवं सामर्थ्य का विकास करेगा तथा इस कार्य में स्वैच्छिक संगठनों तथा स्थानीय समुदायों को संगठित करना चाहिए। तो यहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर कोई संगठन का निर्माण होगा, कोई संस्थान का निर्माण होगा और भारत में इस प्रकार का कार्य भी हुआ है। इसके अलावा यदि हम बात करें तो वहाँ पर राष्ट्रीय स्तर पर कानून बनाया जाएगा, संस्थान का निर्माण होगा, क्षमता और सामर्थ्य बढ़ाया जाएगा कि किस प्रकार से प्राकृतिक आपदा होने पर इनका कम किया जा सके, इनके प्रभाव को कम किया जा सके। और जो एनजीओ हैं, स्वैच्छिक संगठन हैं या फिर स्थानीय समुदायों की भागीदारी भी सुनिश्चित करनी पड़ेगी। उन्हें ट्रेनिंग देनी पड़ेगी कि हम यदि इस प्रकार की आपदाएं आ जाएं तो उन्हें किस प्रकार से बचाव हमें करना है। यह उप क्षेत्रीय, क्षेत्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय सहयोग द्वारा उन कार्यों को बढ़ावा तथा मजबूती देगा जिससे प्राकृतिक तथा दूसरी आपदाओं को रोका अथवा कम किया जा सके या उसका निवारण किया जा सके। इस प्रक्रिया में निम्नलिखित विशेष बल दिया जाएगा। तो उपक्षेत्रीय, क्षेत्रीय, ठीक है, या अंतर्राष्ट्रीय सहयोग भी कार्य करेंगे। क्षेत्रीय उपक्षेत्रीय का मतलब है कि एक ही क्षेत्र के विभिन्न देशों का वहां पर सहयोग किया जाना चाहिए। जैसे कि हमने देखा बच्चों कि भारत और पाकिस्तान में भूकंप आया तो कश्मीर क्षेत्र में, तो दोनों देशों के सामूहिक प्रयास से वहां पर उसको कम किया जा सकता है, उसके प्रभाव को, और दोनों देशों ने साथ में इसमें प्रयास भी किया था। बांग्लादेश में, भारत में चक्रवात आए या फिर सुनामी जैसी स्थिति इंडोनेशिया, भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका आदि में सुनामी जैसी आई, तो सभी देशों के साथ में मिलकर के एक क्षेत्रीय रूप में कार्य किया जा सकता है। वहां पर इस प्रकार की कार्य योजना तैयार की जा सकती है कि यदि भविष्य में इस प्रकार की सुनामी आए तो सभी क्षेत्रीय देशों को या सभी क्षेत्रीय स्तर पर लोग हैं या देश हैं उनको चेतावनी दी जा सके। तो यह भी यहाँ पर कार्य किया जाए। तो पहला है मानव तथा संस्थागत क्षमता निर्माण तथा सशक्तिकरण। मानव और की संस्थागत क्षमता निर्माण करना है और उनका सशक्तिकरण करना है। तकनीकों में भागीदारी, सूचना का एकत्रण, प्रक्रियण और उपयोग करना है। तकनीक, टेक्नोलॉजी का जो स्थानांतरण होगा, क्योंकि टेक्नोलॉजी बच्चों विकासशील देशों और गरीब देशों में नहीं है, ये विकसित देशों में, विकसित देश तकनीक के द्वारा विकसित विकासशील देशों को या अविकसित देशों को बताएंगे कि किस प्रकार से तकनीक के द्वारा हम इसकी पूर्व सूचना प्राप्त कर सकते हैं और सूचना का एकत्रण होगा, प्रक्रियण होगा और उसका उपयोग किस प्रकार से किया जा सकता है। संसाधनों का संग्रह करना जिससे कि जरूरत पड़ने पर, आवश्यकता पड़ने पर हम उसके आपदा के समय कार्य कर सकें। और इस तरीके से 2000 के जो दशक है बच्चों, सन 2000 का दशक था, उसको आपदा न्यूनीकरण का अंतर्राष्ट्रीय दशक भी घोषित किया गया। ये बहुत बड़ी बात थी कि उस उस समय आपदा न्यूनीकरण के लिए इतना वृहद स्तर पर, विश्व स्तर पर कार्य किया गया योकोहामा जापान में मई उन्नीस सौ चौरानवे के अंतर्गत। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से आज की क्लास में हमने इस प्रकार की चीज़ें देखी कि आखिर में प्राकृतिक संकट, आपदाएं ये क्या चीज़ है, इनमें किस प्रकार से विभिन्न विभाजन किस तरीके से कर सकते हैं, कौन-कौन सी आपदाएं अब तक आई हुई जिससे कि भारी मात्रा में जनधन की हानि हुई। इसके अलावा हमने यहाँ पर जो विभिन्न कार्य किए गए अंतर्राष्ट्रीय जगत के द्वारा उसको भी देखा। अगली क्लास में हम प्रमुख जो आपदाएं हैं उनके बारे में अध्ययन करेंगे। धन्यवाद बच्चों।